इस साल के मौके पर मध्य प्रदेश के मुख्य मंत्री शिवरात सिंग चोहान अपने परिवार के साथ नासिक पहुचे यहां उन्होंने बाता 12 जोतर लिंगों में से एक भगवान तरंबकेश्वर के दर्शन किये इस दरान मुख्य मंत्री के साथ उनके पत्नी और दोनों बेटे भी मौजूद रहे जहां उन्होंने भगवान तरंबकेश्वर से देश प्रदेश के खुशाली और शान्ती की कामना की भाव विभूर होकर भगवान के दर्बार में भक्त बन कर पहुँचे हैं मध्य प्रदेश की मुख्य मंत्री जो नत मस्तक है नासिक के तरंबकेश्वर मंदिर में यहां मुख्य मंत्री शिवराग सिंग चौहान ने अपने परिवार के साथ पूजा अर्चना की पत्नी साधना सिंग चौहान, दोनों बेटे, कार्थिकी चौहान और कुणाल चौहान साथ रहे तरंबकेश्वर गरबार से सीम शिवराज सिंग ने देश और प्रदेश वासियों के फुश्वाली की काम ना की सीम शिवराज परिवार के साथ आर्थी में शामिल हुए उन्होंने अपने दोनों बेटों के साथ रंबकेश्वर जियोति लिंग पर जलाभी शेग भी किया हमारे प्रदान मंत्री जी के नित्रत्म में एक बैभबसाली, गौरबसाली, संपन्द, सम्रित और सक्तिसाली भारत का निर्वाण हो रहा है हमारा देश बहतिकता की अगनीवे दग्द विस्वमारपता को सास्वा सान्ति के पत का दिखदर्सन कराए और मध्ष प्रदेश प्रिगती और विकास के पत पर आगे बढ़ता जाए मध्ष ऑन्देश की जनता भी सुखी हो देश की जनता भी सुखी हो सीम शिवराज हमेशा नवर्ष और तैवहारू के मौके पर भगवान के दर्बार में आशी बात लेने पहुशते हैं सीम शिवराज सिंग चौहान भगवान चिंग को अपना सबसे बड़ा आराधे माते हैं भगवान के प्रती उनकी ये गहरी आस्था और भक्ति भाव विभोर कर देती है श्रीत त्रयमबकेश्वर मंदिर बारा जोतिर लिंगो में से एक है ये बहुत ही प्राचीन मंदिर है जो कि नाशिक से 30 किलोमीटर तूर गोदावरी के तटपर इस्तित है मंदिर के अंदर एक छोटे से गढ़े में तीन छोटे छोटे शिवलिंग है ये तीन शिवलिंग ब्रह्मा, विश्णू और शिव के नाम से जाने जाते हैं इस मंदिर के संबंद में मानिता है कि यहां इस्थित शिवलिंग स्वयम परकट हुआ था यानि इसे किसी ने यहां इस्थाफित नहीं किया था Bureau Report, Good News Today